चलिए अब Story के बारे में देखते हैं, जो कि एक हॉरर Story है। ये Story लिखी गई है, आ, लिखी है आ, बड़े ही इंडिया के फेमस ये हैं author writer Ruskin Bond. Ruskin Bond पैदा हुए थे शिमला में। शिमला हिमाचल प्रदेश में, हिमाचल प्रदेश एक स्टेट है, बड़ा ही सुंदर सा स्टेट है इंडिया का। लोग मेनली वहाँ पे घूमने फिरने के लिए और मौज मस्ती के लिए जाते हैं, ट्रैवलिंग के लिए जाते हैं। अपनी समर में और विंटर में जब वेकेशंस होते हैं तो लोग यहाँ पे जाते हैं, आप भी जाइएगा। तो उस हिमाचल प्रदेश में एक, एक सिटी है जिसका नाम है शिमला, ठीक है। शिमला बहुत ही खूबसूरत सिटी है। Ruskin Bond खुद यहीं पैदा हुए थे शिमला में, इनका काफ़ी बचपन का टाइम यहाँ बीता है शिमला में। तो उनके जो एक्सपीरियंसेस हैं उसी के हिसाब से उन्होंने ये Story लिखी है, अ Face In The Dark. तो <clears throat> अब देखते हैं Story में क्या है। पहले तो देख लीजिए शिमला है कैसा। ये देखिए, ये एग्जैक्टली शिमला ऐसा ही है। ये शिमला की फ़ोटो है, तो आप ऊपर से देख सकते हैं, एक एरियल व्यू है, टॉप से व्यू लिया गया है। तो किस तरीके से शिमला यहाँ पे हमें पिक्चर्स में नज़र आ रहा है, बहुत खूबसूरत है। तो अब इस Story में क्या है, इस Story में एक टीचर है, ठीक है। वो टीचर एंग्लो इंडियन है। एंग्लो इंडियन क्या होता है, एंग्लो इंडियन का मतलब क्या है? एंग्लो इंडियन का मतलब ये है कि ये टीचर वैसे जो उसका ओरिजिन है वो तो बाहर का है, अंग्रेज है ये, ठीक है। बाय बर्थ ही इंडियन नहीं है, अंग्रेज है। माता पिता इसके कुछ अंग्रेज रहे होंगे या खुद भी ये बाहर रहा होगा, बाद में ये इंडिया में आके बस गया। जैसे मान लो कोई इंग्लैंड का आदमी है, इंग्लैंड का आदमी कोई इंडिया में आके, अंग्रेज इंडिया में आके रहने लगे, ठीक है, और यहीं का सिटीजन बन जाए तो हम उसको बोलेंगे एंग्लो इंडियन। तो इस Story में एक एंग्लो इंडियन टीचर है, इंग्लिश पढ़ाता है, और शिमला के आसपास एक स्कूल था जिसमें वो क्या था, इंग्लिश का टीचर था। और वो स्कूल मेनली जैसा कि दिखाई देता है हमें इसमें Story में, वो एक कॉन्वेंट स्कूल है, मतलब उसमें जो मीडियम है वो इंग्लिश है। तो कॉन्वेंट स्कूल का वो एक, एक इंग्लिश का टीचर है। और वो ये भी हमें मालूम पड़ता है Story में कि वो जो टीचर है वो बैचलर है, शादीशुदा नहीं है, उसने शादी नहीं की है, वो बैचलर है। अब वो रहता था स्कूल में, स्कूल का जो हॉस्टल होता है वहाँ पे उसको एक एक रूम मिला हुआ था, वो वहाँ पे रहता था। और जैसा कि मैं आप देख रहे हो, शिमला थोड़ा सा एक हिली, पूरा हिल स्टेशन है ये। तो जहाँ पे जिस स्कूल में रहता था वहाँ से जो इसका मार्केट था, मतलब इस सिटी का, वो तीन माइल्स के आसपास था, ठीक है। तीन माइल का मतलब होता है लगभग लगभग आप लोग पाँच किलोमीटर के आसपास। तो मतलब फाइव किलोमीटर्स उसके स्कूल से शिमला का जो मेन मार्केट था वो दूर था। मतलब एक तरीके से जो उसका स्कूल था वो सिटी से थोड़ा सा बाहर था।
ठीक है। तो वो सिटी में आ जाता था मार्केट में घूमने फिरने के लिए, और जब रात होती थी, रात होने से पहले पहले वो वापस अपने स्कूल में चला जाता था। तो एक दिन वो ऐसी सिटी में घूमने आया, सड़कों वड़कों पे घुमा, मार्केट में घुमा, शॉपिंग वॉपिंग की, घुमा फिरा। उसके बाद उसको कहाँ जाना था, वापस अपने स्कूल में। और जैसा कि मैंने बताया पहाड़ी एरिया था, पहाड़ी एरिया पे आपको पता ही है रातें जो होती हैं बड़ी डरावनी सी लगती हैं लोगों को। और जैसे कि हॉरर मूवीज़ में भी देखा है आपने, पहाड़ों पे लंबे लंबे, अगर आप पहाड़ों पे जाएंगे तो जो पेड़ होते हैं ना वो यहाँ की तरह नहीं होते, दिल्ली की तरह, या जैसे मैं अभी आगरा सिटी में रहता हूँ तो यहाँ कोई इतने लंबे लंबे पेड़ नहीं है, बट अगर आप किसी हिल स्टेशन पे गए हैं तो वहाँ जो पेड़ों की हाइट होती है ना वो बहुत ज़्यादा होती है, और वहाँ मोस्टली सुनसान होता है, ज़्यादा लोग नहीं होते। तो रात का टाइम है आप सोचो, और अगर पेड़ बहुत ऊंचे ऊंचे हैं तो डर लगता है। तो ये क्या करता था, ये जो टीचर था एंग्लो इंडियन टीचर, इसका नाम है ओलिवर Story में। तो ये जो ओलिवर है, ओलिवर उस शाम को सिटी में आता है, जैसा मैंने बताया, घूमता फिरता है और वापस इसको स्कूल जाना होता है। स्कूल जाने के लिए ओलिवर को रास्ता जो होता है इसके स्कूल का, सिटी से मान लो यहाँ पे है, इसको यहाँ स्कूल जाना है अपने वापस, तो ये जो बीच में रास्ता है पाँच किलोमीटर का, ये इसको ट्रैवल करना होता है <clears throat> जंगलों में से, और टाइम रात का है, डार्कनेस है, मतलब शाम के मान लो सात आठ बज रहे होंगे। तो अब ये जो रास्ता है बीच का, ये इसको ट्रैवल करना है एक जंगल में से, और रात का टाइम हो रहा है। जंगल कैसा होगा, देखो ये शिमला की मैंने पिक्चर निकाली है, इस तरीके का कुछ होगा, ये इस तरह का रास्ता होगा, ठीक है। तो ये देखो ये जंगल है, इस टाइप का आप समझ लो, ये पिक्चर से आप रिलेट कर सकते हो कि किस टाइप के रास्ते से इसको जाना है, और बिल्कुल अंधेरा है, जंगलों का टाइम है, ठीक है, रात का टाइम है, ठंड का टाइम है। और इसके पास, ओलिवर के पास क्या है, सिर्फ एक इसके पास एक अपनी टॉर्च है। क्या है इसके पास, टॉर्च। तो ये टॉर्च लेके यहाँ से जा रहा होता है वापस स्कूल की तरफ, जैसे मार्केट से स्कूल की तरफ जाता है। तो रास्ते में क्या होता है, जब ये <coughs> जंगलों में से निकल रहा होता है, इसको एक बच्चा बैठा हुआ दिखाई देता है जंगल में, और वो बच्चा क्या रो रहा है, उसने मुंह नीचे किया होता है, ठीक है, और रोता है, चेहरा दिख नहीं रहा होता उसका बच्चे का, वो मतलब बच्चा क्या होता है, वीपिंग कर रहा होता है, रो रहा होता है। तो टीचर जो ओलिवर होता है वो उसके पास जाके पूछता है कि भाई तुम रो क्यों रहे हो, क्यों रो रहे हो तुम, बताओ मुझे क्या हो गया, और तुम इतनी रात को बाहर क्यों बैठे हो अंधेरे में यहाँ पे फॉरेस्ट में, क्या हो गया तुम्हें, ठीक है, बच्चों को इतनी रात को बाहर नहीं बैठना चाहिए, तुम जाके वापस स्कूल जाओ या अपने घर जाओ। तो फिर वो काफ़ी क्वेश्चंस करता है ओलिवर बच्चे से। फिर एंड में क्या होता है, बच्चा अपना ना चेहरा ऊपर उठाता है, उसने चेहरा नीचे किया होता है, ओलिवर को उसका फेस नहीं दिख रहा होता बच्चे का। जैसे ही बच्चा अपना चेहरा ऊपर करता है, ओलिवर के हाथ पैर कांप जाते हैं। अब हाथ पैर क्यों कांपते हैं, क्योंकि बच्चे के जो चेहरा होता है बिल्कुल फ्लैट होता है। बिल्कुल फ्लैट मतलब क्या है, बच्चे की ना आंखें हैं, बच्चे के ना कान है, ना बच्चे का मुंह है, कोई फीचर ही नहीं है। मतलब आपके समझ लो मैं आपके चेहरे पे से आंखें हटा दूं, नाक हटा दूं, आपका लिप्स हटा दूं, बिल्कुल फ्लैट कर दूं, एकदम फ्लैट, जैसे कि एक फ्लैट बोर्ड है, कोई फीचर्स ही नहीं है, कुछ भी नहीं है।
तो एकदम जो ओलिवर होता है उसकी एकदम से रूह कांप जाती है। रूह कांप जाना मतलब एकदम बिल्कुल कांप जाता है ऊपर से नीचे तक। आप खुद सोचिए ना, जैसे ये रात का टाइम है, अगर मैं आपको यहाँ खड़ा कर दूं इस फॉरेस्ट में, रात के टाइम अंधेरे में शिमला में इस फॉरेस्ट में खड़ा कर दूं, और Story में जैसा कि बताया गया है ये जो ट्रीज हैं ये पाइन के ट्रीज है, ठीक है, पाइन के ट्रीज हैं यहाँ पे, और बहुत हवा चल रही है, आवाज़ें आती हैं बहुत डरावनी डरावनी। इतने लंबे लंबे जो पेड़ हैं ये जब चलते हैं और इस इन पेड़ों के बीच में से जब हवा निकलती है ना, तो एकदम ऐसी लगती है हवा कि बिल्कुल जैसे कि बिल्कुल कुछ डरावना होने वाला है, कुछ बहुत ज़्यादा ख़राब होने वाला है, ठीक है। तो आप समझिए यहाँ आप खड़े हैं, अंधेरा हो रखा है, तेज़ तेज़ हवा चल रही है, जो पेड़ हैं ऐसा लगता है बिल्कुल डर लगता है आदमी को बहुत ज़्यादा। और सामने आपके एक ऐसा बच्चा देख लें जिसके जब वो चेहरा उठाए तो ना आंखें हैं ना नाक है ना कुछ है, एक तरीके से भूत है, भूत समझ लो आप, समझ लो जैसे भूत होता है। तो जैसे ही ओलिवर देखता है, ओलिवर पूरा कांप जाता है, हाथ पैर कांप जाते हैं और भागता है, भागना शुरू कर देता है वो, ठीक है, स्टार्ट्स रनिंग। फिर भाग भाग के कहाँ पहुंचता है वो, भाग के वो पहुंचता है अपने स्कूल के पास। स्कूल के पास जैसे ही वो पहुंचता है उसका पैर लड़खड़ाता है और वो लड़खड़ा के एक आ, ल, आ, मतलब एकदम स्टम्बल होता है, लड़खड़ाता है, तो देखता है कि उसका पैर लड़खड़ाया कहाँ। जैसे ही देखता है तो वहां पे उसको कौन दिखाई देता है, एक वॉचमैन दिखाई देता है। ओलिवर को एक वॉचमैन मिलता है, अपने ही स्कूल का वॉचमैन होगा या कोई जंगलों का वॉचमैन होगा। तो ओलिवर उसको बताता है यार ऐसे ऐसे है, वहाँ पे मैंने एक बच्चा देखा है, उस बच्चे, वो तो बच्चा भूत है, उसकी ना आंखें हैं ना नाक है ना मुंह है ना कान है, कुछ भी नहीं है, ठीक है। तो वॉचमैन कहता है अरे साहब ऐसा कैसा हो गया, आपने ऐसा कैसे बच्चा देख लिया, कुछ आपको गलतफहमी हुई होगी, ऐसा कैसे बच्चा मिल गया आपको, ठीक है। तो वो कहता है नहीं नहीं मैंने देखा है। ओलिवर बोलता है वॉचमैन को भाई मैंने देखा है, वो था और ऐसा लग रहा था मुझे जैसे भूत है, उसकी ना चेहरे पे कोई फीचर ही नहीं है। तो जो वॉचमैन होता है ना, वॉचमैन ने एक वो पकड़ा होता है, लालटेन सा होता है ना, ठीक है, लालटेन जो पुराने जमाने में आपने देखा होगा लालटेन टाइप का होता है, जब पहले जमाने में जब इतने हाई फाई टॉर्चेज नहीं थी तो एक लालटेन टाइप का होता है, लैंप होता है समझ लो, उसमें दिया सा जलता रहता है। तो लालटेन जो वॉचमैन होता है ना, वो अपने चेहरे की तरफ करता है और उसको बोलता है ओलिवर को, ओलिवर को कि क्या साहब वो चेहरा ऐसा था। जैसे ही वो देखता है ओलिवर ना उसका चेहरा वॉचमैन का, तो वॉचमैन का चेहरा भी बिल्कुल बच्चे की तरह होता है, उसी बच्चे की तरह, ना कोई आंख है ना कोई नाक है ना कोई उसका मुंह है, कुछ भी नहीं है। वॉचमैन का चेहरा भी एकदम फ्लैट था, मतलब समझ लो वॉचमैन भी भूत जैसा ही था। अब ये तो देख के बिल्कुल आप समझ लो ओलिवर की क्या हालत हुई होगी। आप खुद इमेजिन करो इस चीज को कि आपने अभी एक भूत देखा है, बच्चा देखा एक जो भूत जैसा था जंगलों में शिमला के, और फिर आप भागे, आपका पैर लड़खड़ाया, पैर लड़खड़ाया आपका एक वॉचमैन से, और जब आपने वॉचमैन को देखा वो वॉचमैन भी वैसे ही निकला, तो समझ लो आपको हार्ट अटैक पड़ जाएगा, डर के मारे हार्ट अटैक पड़ जाता है लोगों को, ठीक है। तो अब यही Story है, एकदम से जैसे ही वो देखता है ऑलिवर उसको वॉचमैन को, वॉचमैन भी बच्चे की तरह निकलता है और एकदम से हवा तेज से चलती है और जो वॉचमैन के हाथ में लैंप होता है वो बुझ जाता है। तो यहाँ पे Story एंड हुई। तो बड़ी डरावनी सी Story है, ठीक है, बड़ी एक, आपको जब पढ़ोगे ना उसको और थोड़ा इमेजिन करोगे Story को तो आपको भी डर लगेगा अपने आप में ही। देखो कैसे डरावना सा लग रहा है ये पूरा एरिया, रात के टाइम ऐसा कोई दिख जाए आपको तो खुद पूरा मतलब बंदे इंसान की रूह कांप जाती है। रूह कांपने का मतलब होता है कि इंसान बहुत ज्यादा शौक में आ जाता है, डर के मारे एकदम शौक में आ जाता है। तो अब थोड़ा सा अगर इंटरप्रिटेशन निकालने की कोशिश करें तो ये क्या मतलब इसका, ये मतलब क्या है, मतलब थोड़ा सा अगर Story का देखा जाए Face In The Dark, ठीक है, क्या इसका इंटरप्रिटेशन निकाल सकते हैं। थोड़ा सा इंटरप्रिटेशन इसका ये भी निकल सकता है कि ओलिवर एक <clears throat> bachelor था, उसकी शादी नहीं हुई थी, तो ओलिवर की लाइफ में एक तरीके से आप समझ लो लोनलीनेस थी, ठीक है, लोनलीनेस थी, अकेलापन था। तो जब अकेलापन होता है आदमी की लाइफ में बहुत ज़्यादा तो उसका जो माइंड है ना, मेंटली वो डिस्टर्ब भी हो जाता है, और जब आदमी मेंटली डिस्टर्ब होता है तो वो इस तरीके की कुछ चीज़ें देखना स्टार्ट कर देता है, जो चीज़ें रियल में नहीं होती वो उसको दिख-, दिखने लग जाती हैं। मतलब अगर किसी इंसान का बहुत ज़्यादा मेंटली अनस्टेबल हो जाए, उसका दिमाग ख़राब हो जाए ना, तो उसको चीज़ें ऐसी दिखाई देती हैं जो रियल में एग्जिस्ट नहीं करती। तो एक तो शायद ये भी हो सकता है कि because वो एक बैचलर था ओलिवर, उसका मेंटल स्टेबिलिटी इतनी, आ, इतनी अच्छी नहीं थी, अकेला रहता था पूरा टाइम, अकेले रह रह के इंसान का भी दिमाग खराब हो जाता है। इसलिए कहते हैं आप लोगों से घुला मिला करो, ठीक है, पूरे टाइम आप ऑनलाइन वर्ल्ड में मत रहा करो। आज के ज़माने में बहुत हो गया, लोग बहुत ऑनलाइन वर्ल्ड में रहते हैं, लोग एक दूसरे से मिलते ही नहीं है, अकेले अकेले रहते हैं पूरा दिन। सिर्फ आप फ़ोन में टीवी में मत लगे रहिए, लोगों से मिलिए, अपने पेरेंट्स से मिलिए, अपने फ्रेंड से मिलिए, थोड़ा रियल लाइफ को भी जिए, तो ठीक है, तो थोड़ा रियल में भी रहना चाहिए। अकेले रह के आप पागल हो जाओगे, परेशान हो जाओगे। तो वही ओलिवर के साथ हो सकता है ऐसा हो, आपकी Story में नहीं लिखा, ये मेरी अपनी एक इंटरप्रिटेशन है। तो माइट भी वो अकेला रहता था, जैसे कि शादी नहीं हुई थी, अलोन, अलोन था, लोनलीनेस थी, तो उससे हो सकता है शायद उसका मेंटल स्टेबिलिटी बिगड़ गई हो और उसे इस तरह की चीज़ें नज़र आ रही हो। सेकंड, हम एक इंटरप्रिटेशन ये निकाल सकते हैं, जैसे कि ये काफ़ी टाइम से बच्चों को पढ़ा रहा था, बहुत लंबे टाइम से बच्चों को पढ़ा रहा था, 60 बच्चों को पढ़ा रहा था, 100 बच्चों को पढ़ा रहा था। तो धीमे धीमे क्या हुआ, इससे सारे बच्चे एक जैसे लगने लगे हों, ये भी हो सकता है इसको सारे बच्चे एक जैसे लगने लगे हों, तो ये भी एक पॉसिबिलिटी है कि उसको सा-, जो बच्चे का जो चेहरा था एकदम फ्लैट नजर आया, ठीक है, क्योंकि फ्लैट नजर आने का मतलब यह है कि उसको, अ, जो इतने बच्चों को पढ़ा, पढ़, मतलब इतने लंबे टाइम से वो एक टीचर था, बहुत सारे बच्चों को पढ़ा रहा था, 100 200 हो सकता है 1000 बच्चे हों, तो वो ब-, ब-, बाकी बच्चों में, सारे बच्चों में कोई डिफ्रेंशिएट ना कर पा रहा हो, एक उसको एक कॉमन सा चेहरा नजर आने लगा हो, तो उस कॉमन से चेहरे को Story में, अ, राइटर ने एज अ फ्लैट फेस दिखाया है, क्योंकि सारे जब हजारों चेहरे एक साथ मिल जाएंगे तो एक कॉमन सा चेहरा हो गया है, तो जिसको उसने राइटर ने एक फ्लैट फेस के फॉर्म में दिखाया है। तो ये भी एक इंटरप्रिटेशन हो सकता है, ठीक है, ये बुक्स में आपकी दिया नहीं है, ये मैं अपना इंटरप्रिटेशन कर रहा हूँ, ठीक है।
तो गाइज ये थी Story, एक हॉररफुल Story है, अच्छी Story है। थोड़ा सा इसको और अगर आप इंटरेस्टिंग वे में पढ़ेंगे तो आपको और मज़ा आएगा। तो guys this was all about today's video. Have a nice day. आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Thank you.